अस्सलाम वालेकुम, Indian recipe best में आपका स्वागत है। तो आज बना रहे palak batata ki sabji। तो ये देखिए मैंने पालक को धो दिया। पालक को धोने के बाद मैंने इस तरीके से काटा और उसके बाद में देखिए दो मीडियम आलू लिए हैं मैंने। आलू को भी मैंने इस तरीके से काटी हूँ। देखिए आप लोग, अब ये देखिए मैंने एक मीडियम प्याज ली हूँ, एक मीडियम प्याज, छः हरी मिर्ची ली, उसको बीच में से चीरी मारी, आधा चम्मच छोटा चिली फ्लेक्स ली हूँ। लहसुन को देखिए मैंने इस तरीके से कुच ली हूँ, आप देख सकते हैं। एक मीडियम टमाटर ली हूँ मैंने। ये मैंने गिल्ला खोबरा ली हूँ, गिल्ला खोबरे को मैंने इस तरीके से किसी हूँ। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई गरम करने रख दी, कढ़ाई गैस पे गरम करने रख दी। तो गरम करने के बाद मैं अब डाली हूँ तेल। मैं तेल कितना चम्मच डाल रही हूँ मैं आपको वो भी बताती हूँ कि मैं कितना चम्मच तेल डाल रही हूँ। तो मैं आपको बत तो ये देखिए ये चम्मच मैंने एक और आधा मैंने तेल डाला है। तेल ये मैं देख रही हूँ गर्म हुआ है या नहीं हुआ है गर्म, तो गर्म हो गया है। तो अब मैं डालूँगी लहसुन। लहसुन हमको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, हमको लाइट ब्राउन करना है, कच्चा पक्का मतलब रखना है हमको लहसुन। ये देखिए लहसुन किस तरीके से हो रहा है। लहसुन तेल में अच्छा ये भाजी आप ज़रूर बना के देखना palak batata की। अब मैं डाल रही हूँ मिर्ची। मिर्ची के बाद मैं अब डाल रही हूँ प्याज। प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद अब हम अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए तेल में अच्छे तरीके से प्याज जो है नरम होनी चाहिए, अच्छे तरीके से मिक्स होनी चाहिए। तो मैं इस तरीके से मिक्स कर रही हूँ। आप लोग ज़रूर भाजी ये ट्राई करना। अभी मैं स्लो गैस पे मैं इसको लाइट ब्राउन होने दूँगी। तो ये देखिए अब देखेंगे हम, हाँ ये देखिए प्याज लाइट ब्राउन हो गई है और प्याज नरम भी हो गई है। अब हम डालेंगे आलू। आलू को हम आलू को हम तेल में अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। हम अच्छे तरीके से आलू को मिक्स कर देंगे, प्याज में आलू को मिक्स कर देंगे। तो मैं अभी अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद मैं डालूँगी अभी टमाटर डालूँगी मैं। इसके बाद अभी ये देखिए मैं टमाटर डाल रही हूँ। अभी टमाटर को भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे तेल में, प्याज में, आलू में अच्छे तरीके से एक फ्लेवर आना चाहिए, इसलिए हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। ज़रूर आप ये palak batata ट्राई करना, बहुत अच्छी recipe है, आप ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए मैंने आधा चम्मच चिली फ्लेक्स बोली थी, तो मैं चिली फ्लेक्स भी डाल रही हूँ। चिली फ्लेक्स मैंने डाल दी। अब मैं डालूँगी अब मैं डालूँगी आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब धनिया पाउडर डाल दी। धनिया पाउडर डालने के बाद मैं डालूँगी अभी आधा चम्मच हल्दी पाउडर। देखिए मैंने हल्दी पाउडर आधा चम्मच डाल दिया। हल्दी पाउडर डालने के बाद अब मैं डालूँगी मेरे टेस्ट के हिसाब से नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालना। तो मैं भी अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल रही हूँ तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देना। तो मैंने नमक डाल दी। नमक डालने के बाद हम अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे मतलब अच्छे तरीके से भून लेंगे ऐसा। तो मिक्स कर दिए, देखिए मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर ली। कि हमने सारे मसाले डाल दिए, नमक डाल दिए, इसलिए मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर दी इसको। आप देख सकते अब मैं ये डालूँगी पालक। ये देखिए मैं पालक डाल रही हूँ। देखिए हाथ से मैं ये कर रही हूँ, चम्मच से कर नहीं रही हूँ, प्लेट में चिपक गई थी पालक तो इसलिए मैं हाथ से निकाल रही हूँ। हाँ ये देखिए मैं हाथ हाथ से ये कर रही हूँ। अब मैं स्लो गैस पे इसको ढक्कन डाल के रख दूँगी। हाँ ये देखिए स्लो गैस पे मैंने रख दी उसको तो एक सेकंड के लिए। तो चलिए अभी देखते हैं हम। ये देखिए मस्त एकदम पालक, देखिए मैंने कितनी पालक डाली थी और कितनी हो गई पालक। अब हम अच्छे तरीके से इसको मिक्स अभी करेंगे। देखिए अच्छे तरीके से हम इसको पालक मिक्स कर, पालक को मिक्स करेंगे आलू में, टमाटर में, मसाले में हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे इसको। ये देखिए मैं बहुत अच्छी बनती है आलू पालक की सब्ज़ी आप ज़रूर ट्राई करना। और ये देखिए मैं गिल्ला खोबरा किसी लिए वो भी मैंने आपको बताई थी, वो भी मैं अब डाल रही हूँ। ये खोबरा डाल के बहुत अच्छी लगती है पालो, पालक आलू की सब्ज़ी, तो आप ज़रूर ट्राई करना, कमेंट बॉक्स में लिखना कैसी बनी। अब मैं इसको भी अच्छे तरीके से खोबरे को भी पालक में अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर दूँगी। अभी तक आलू गले नहीं है अपने, तो आलू गलेंगे। ये देखिए मैं मिक्स कर रही थी इसे, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना ये recipe. अब मैं पानी डाल रही हूँ। पानी देखिए मैंने अभी मैं पूरा ये आ, मतलब एक चम्मच में पानी डाल रही हूँ। ये मैंने आधा चम्मच डाला, फिर मैंने आधा चम्मच पानी डाला, तो एक चम्मच मैंने पानी डाल दिया। एक चम्मच पानी डालने के बाद मैं स्लो गैस पे एक मिनट के लिए इसको पकने रखूँगी। तो चलिए अभी हम देखते हैं। बिस्मिल्लाह, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है घर में। आलू गले क्या नहीं देख रही, तो आलू गल गए हैं। ये देखिए, हाँ ये देखिए आलू गल गए हैं। अब मैं दो तीन आलू को जो है मैं आ, मतलब कटिंग करूँगी भाजी में। अब पूरे आलू को नहीं करूँगी, मैं दो तीन आलू को करूँगी, एक दो आलू को मैं छोड़ दूँगी। अच्छे तरीके से एक फ्लेवर आता है आलू में भी जब हम खाएंगे तो। और ये देखिए मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। नीचे जो है भाजी भाजी है वो चर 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 करेगी तो वो टेस्ट ही अलग आता है और अच्छे तरीके से उसका फ्लेवर भी आएगा। तो ये देखिए हम अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स करेंगे भाजी को और नीचे जो हम लगने देंगे चर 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 करेंगे तो बहुत अच्छा दिखेगा। तो आप ज़रूर ये भाजी ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ये भाजी कैसी बनी है। तो ये देखिए भाजी रेडी हो गई है, तो मैं गैस को बंद करती हूँ। तो आइए आप लोग बिस्मिल्लाह कीजिए। तो देखिए palak batata ki sabji गर्मा गर्म रेडी हो गई है। तो आप लोग भी ज़रूर बनाना और कमेंट बॉक्स में लिखना कैसी बनी है। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब भी कीजिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अल्लाह हाफिज़।